नमस्कार स्टूडेंट्स, आज हम लोग arithmetic progression के सम ऑफ एन टर्म्स पर डिस्कस करेंगे। अगर कोई arithmetic progression दिया हुआ है और उसका एन टर्म्स का सम निकालना है तो हम लोग डायरेक्ट उस फार्मूला को यूज करके उसके सम को फाइंड कर लेते हैं। लेकिन ये फार्मूला आया कहाँ से, आज डिस्कस इस पर करेंगे हम लोग। इसके बाद सेलिना पब्लिकेशन के एक क्वेश्चन पर भी डिस्कस करेंगे, तो आप पूरा ध्यान से हमारी बात को सुनिए। ये क्वेश्चन है S N equal to N by two, two A plus N minus one into D. ये कैसे आया, कहाँ से आया, आप इसको याद कर लेंगे और इस पर बेस्ड क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। लेकिन हम लोग पहले ये तो जान लें कि ये फार्मूला आया कहाँ से। ठीक, मान लेते हैं इसके सॉल्यूशन में आते हैं। मान लेते हैं first term, first term of an A P is equal to A. Common difference हम लोग उसका डी मान लेंगे। Number of terms, number of terms is equal to N मान लेंगे और सम को हम लोग डिनोट करेंगे sum of n terms, sum of n terms को डिनोट करेंगे एस एन से। क्लियर है? तो हम लोग लिखते हैं एस एन उस एन टर्म्स का सम है जिसका first term A, common difference D और नंबर ऑफ टर्म्स एन है। तो एस एन को हम लोग क्या लिख सकते हैं, S N is equal to, इसको लिखेंगे जितना भी टर्म्स है सबका सम। तो टर्म्स होगा फर्स्ट टर्म प्लस दूसरा term A plus D plus तीसरा term A plus two D. इसी तरह से ये आगे बढ़ता जाएगा और आगे बढ़ते बढ़ते इसका जो लास्ट टर्म होगा, ये लास्ट टर्म हम लोग यहाँ पर लिखते हैं, वो होगा फर्स्ट टर्म ए, दूसरा टर्म ए प्लस डी, तीसरा टर्म ए प्लस थ्री डी। इस प्रकार से लास्ट टर्म जो होगा वो हो जाएगा हमारा टी एन। टी एन मतलब लास्ट टर्म।
लेकिन ये जो टी एन है इसके ठीक पहले क्या होगा, तो इसमें डी को माइनस कर देंगे। जैसे देखिए ये टर्म है ए प्लस टू डी, तो इसके पहले वाला टर्म क्या होगा, इसमें डी को माइनस कर देंगे तो ये आ जाएगा। फिर अगर ये पूछा जाए कि इसके पहले वाले टर्म्स को हम कैसे फाइंड करेंगे, तो इस टर्म में हम डी सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, तो डी सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ये ए बच जाता है। तो उसी प्रकार से हम इसके पहले वाले, जस्ट पहले वाले टर्म्स को लिख सकते हैं टी एन माइनस डी, ऐसा लिखेंगे। फिर इसके ठीक पहले वाले टर्म को क्या लिखेंगे, वो हम लोग लिखेंगे T N minus two D. फिर उसके पहले वाले टर्म्स को लिखेंगे T N minus three D. इसी तरह से बैक होते जाइए होते जाइए तो ये आप ए तक पहुंच जाते हैं। तो बीच में हमने इसको डैश डैश दे के अलग कर दिया है। क्लियर। फिर से हम एस एन निकाल लेते हैं। एस एन इस तरह से लिखें या इधर से लिखें, बात तो एक ही है। जैसे मान लेते हैं हम five plus four plus three plus two लिखते हैं लिखते हैं हम इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं two plus three plus four plus five. Addition में कोई अंतर नहीं पड़ेगा। तो हम लोग अब इसको लिखते हैं पहले टी एन प्लस उसके पहले वाला टर्म, इसके पहले वाला term T N minus D, T N minus D, फिर उसके पहले वाला term T N minus two D, T N minus two D, फिर इसी तरह से डैश डैश करते जाइए करते जाइए तो ये आपका लास्ट टर्म ए आ जाएगा, लास्ट टर्म ए आ जाएगा, ये वहाँ चला जाएगा और ये वाला टर्म पहला टर्म बन जाएगा। ओके, अब क्या करते हैं, इसको ऐड कर लेते हैं। एडिंग दोनों इक्वेशन को हम लोग ऐड कर लेते हैं। तो जब हम ऐड करते हैं, ये ऊपर वाला इक्वेशन वन, नीचे वाला इक्वेशन टू, तो दोनों को जब ऐड करेंगे तो S N plus S N two S N is equal to left hand side वाले को ऐड कर लिए, अब राइट हैंड साइड वाले को ऐड करते हैं। ठीक, A plus T N, A plus T N इस दोनों को ऐड करेंगे तो d और d कैंसिल हो जाएगा, तो बच जाएगा a plus T N plus a plus T N. अब थर्ड वाला इसको जब ऐड करेंगे तो टू डी और टू डी कैंसिल हो जाएगा, बच जाएगा a plus T N, a plus T N. और इसी तरह से ऐड करते जाओ करते जाओ, a प्लस टी एन ही आएगा। नहीं यकीन है तो लास्ट वाले को चेक कर लेते हैं, a plus T N, okay, a plus T N. अब यहाँ पर हम लोग क्या देखते हैं, a plus T N, a plus T N, a plus T N, ये इसी तरह से चलता जाएगा। यही टर्म आपको एन टर्म्स तक होगा। ये टर्म्स कितना जाएगा, एन टर्म्स तक। तो हम लोग इसको लिख सकते हैं जैसे कि ये एग्जाम्पल देखो, फाइव प्लस फाइव प्लस फाइव, हम लोग इसको लिख सकते हैं three multiply five, five three times है तो थ्री से मल्टीप्लाई कर दिए। उसी प्रकार से ये एन टाइम्स है तो इसको एन से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो that implies two S N is equal to N into N terms तक ये रेक्टेंगुलर बॉक्स जाएगा। तो ये आ जाएगा ए प्लस टी एन, ठीक। देयरफॉर एस एन, हमको एस एन का वैल्यू निकालना है सम ऑफ एन टर्म्स तक। तो therefore S N is equal to ये टू जो इधर मल्टीप्लाई है इसको, ये उस तरफ जाके डिवाइड हो जाएगा। तो हम लोग लिखेंगे एन बाई टू इंटू ए और प्लस टी एन को, nth term को हम लोग लिख सकते हैं चूंकि T N is equal to A plus N minus one into D. T N के जगह पे वो फॉर्मूला लिख सकते हैं A plus N minus one into D, ये लिख दिए। अब इसको हम लोग लिखेंगे N by two into A plus A two A plus N minus one into D, और यही हमारा ये फॉर्मूला है N by two two A plus N minus one into D. इसको दूसरे रूप में हम ये भी लिख सकते हैं A plus n minus one into d के जगह पे लास्ट टर्म यानी एल लिख सकते हैं। तो इसको हम लोग लिखेंगे n by two into a plus L, ये भी हम लोग लिख सकते हैं। दोनों में से जिसका भी ज़रूरत जो होगा हम उसको लिख सकते हैं और इस सवाल को, उसके क्वेश्चन को बना सकते हैं। उम्मीद है ज़रूर समझ में आया होगा। अब इसी में एक क्वेश्चन सेलिना पब्लिकेशन का हम लोग देखते हैं, इसी पर बेस्ड क्वेश्चन। ठीक, इस क्वेश्चन में सम नहीं निकालना है, लेकिन बेस्ड है उसी फॉर्मूला पर। इस क्वेश्चन में सम तो दिया हुआ है, हमको फाइंड करना है कितना टर्म्स ऐड करने के बाद वो रिक्वायर्ड जो गिवन सम है उतना होगा। जैसे यहाँ पर ये सीरीज है हमारा 18, 15, 13 डैश डैश डैश, जब इसको ऐड किया जाएगा तो ये 45 होगा, तो कितना टर्म्स इसमें होगा, हम लोग इसके नंबर ऑफ टर्म्स को n मान लेते हैं। Let the number of terms be n, और यही n हमको फाइंड करना है। ठीक है, तो therefore S N, S N is equal to n by two into two a plus n minus one into d. अभी हम लोगों ने इसको प्रूव किया था। एस एन ये हमको गिवन है 45, तो हम लोग लिखते हैं 45 is equal to n find ही करना है तो एन बाई टू लिखेंगे इंटू टू इंटू ए, ए हमारा यहाँ पर 18 है तो two into eighteen plus n तो फाइंड ही करना है, minus one into d, common difference 15 minus 18, C D is equal to 15 minus 18 is equal to minus three use करेंगे। तो ये लिख दिए माइनस थ्री ब्रैकेट में रखेंगे, ये आ जाता है two into forty five ninety is equal to n into eighteen to thirty six plus plus minus minus हो जाएगा ये माइनस थ्री एन और माइनस माइनस प्लस थ्री। फिर इसको लिखेंगे 90 Is equal to n thirty six plus three thirty nine, thirty nine minus three n. यहाँ से हम लोग थ्री कॉमन ले सकते हैं और इससे कैंसिल करा सकते हैं जिससे कि ये हल्का हो जाए। तो थ्री कैंसिल कराने के बाद ये थर्टी बच जाता है। यहाँ पर एन है, थ्री कॉमन ले लिए थे दोनों से, तो ये थर्टीन माइनस एन हो जाता है। अब इसको सॉल्व करेंगे, thirty is equal to thirteen n और माइनस एन स्क्वायर। ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन में आ गया। ये दोनों टर्म को इस तरफ ले जाएंगे तो ये हमारा आ जाता है एन स्क्वायर इस साइड आके प्लस हो जाएगा, एन स्क्वायर ये थर्टीन इस साइड आके माइनस हो जाएगा, थर्टीन एन, और ये तो थर्टी इधर ही रह जाएगा, plus thirty is equal to zero. Thirty का फैक्टर निकालेंगे, दो फैक्टर जो थर्टीन हो, टेन और थ्री, तो ये आ जाएगा n square minus ten n minus three n और plus thirty is equal to zero. यहाँ से कॉमन ले लेते हैं एन, एन माइनस टेन और इससे कॉमन ले लिए माइनस थ्री, तो n minus ten is equal to zero. That implies n minus three into n minus ten is equal to zero. Therefore n is equal to three और टेन। यही आंसर होगा। ये जो टर्म्स है, नंबर ऑफ टर्म्स इसमें या तो दस हो सकता है या थ्री हो सकता है। आप थ्री टर्म्स को भी ऐड करेंगे तो ये फोर्टी फाइव ही आएगा। जैसे कि ये थ्री टर्म्स है, हम इसको ऐड करते हैं तो ये फोर्टी फाइव आएगा, क्लियरली देख सकते हो। अब कहोगे कि थ्री टर्म्स का भी सम फोर्टी फाइव और टेन टर्म्स का भी सम फोर्टी फाइव, ये कैसे संभव है? तो ये संभव है क्योंकि ये डिक्रीजिंग ऑर्डर में है, इसका कॉमन डिफरेंस निगेटिव में आ रहा है। तो जैसे ही ये टर्म आगे बढ़ेगा इसका निगेटिव टर्म आएगा और एडिशन इत्तफाकन उतना हो सकता है। यहाँ पर चेक कर लेते हैं हम लोग। थ्री में तो कोई डाउट नहीं है क्योंकि थ्री तो फोर्टी फाइव हो ही गया। टेन पर डाउट होता होगा, उसको चेक करते हैं। तो S n is equal to ten ले लेंगे, ten by two into two a, a is equal to eighteen plus n minus one, ten minus one into d, d है माइनस थ्री। इसको सॉल्व करेंगे, ten by two five into eighteen to thirty six और ten minus one nine, nine into minus three minus twenty seven, minus twenty seven. यह हो गया five into thirty six minus twenty seven nine, nine into five forty five. तो टेन टर्म्स भी फोर्टी फाइव होता है एडअप करने पर, और थ्री टर्म्स का भी ऐड करने पर फोर्टी फाइव ही होता है। तो जैसा हमने डिस्कस किया अभी, ये हो सकता है चूँकि वो डिक्रीजिंग ऑर्डर में है। इस क्वेश्चन में यहाँ पर ये दो टर्म्स आने के वजह से मैंने आज ही इस क्वेश्चन को डिस्कस करना समझा। कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो कि आपको थोड़ा सा परेशानी पैदा कर सकते हैं। उम्मीद है ज़रूर समझ में आया होगा ये सॉल्यूशन। अगर नहीं समझ में आया तो फिर से देखेंगे, एक क्वेश्चन को पच्चीस बार देखेंगे। That's all, okay. आज इतना सा ही। जय हिंद, जय भारत।